सर्दियों का मौसम है तो कुछ चटपटा और गर्मा गर्म खाने का मन हमेशा होता है। तो ये नाश्ता ना पाँच मिनट में बनकर तैयार होता है। तो एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा और फुल वीडियो देखिएगा, बहुत झटपट सा बनता है और टेस्टी टेस्टी ये नाश्ता दो कच्चे आलू से। तो चलिए फिर हमारे साथ फुल वीडियो देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
तो स्वागत
स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Dhwaj ki Rasoi में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का नाश्ता बनाना। के लिए हमने ले लिया बड़ा सा बाउल बर्तन और उसमें लिया है दो कच्चे आलू कद्दूकस करके। आप आलू अपने हिसाब से लीजिएगा, कम ज़्यादा आलू कर सकते हैं। तो आप ले लेते हैं हम कलर के लिए हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, नमक स्वाद के अनुसार लेना और टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर लेना। ये ले लिया हमने चाट मसाला पाउडर, इससे ना बहुत ही चटपटा बनेगा। थोड़ा सा जीरा लिया हमने और लिया अब भुना हुआ जीरा पाउडर। अब लेंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला, सूखे मसाले अपने हिसाब से लीजिएगा। अब हम लेंगे इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, जितना तीखा खाए उतनी मिर्ची आप ले सकते हैं। और प्याज ले लेंगे हम बारीक कटी हुई एक। अब इसमें लेंगे हम दो से तीन टीस्पून हमारा बेसन है। बेसन आप जो आलू है उसके हिसाब से लीजिएगा, अगर बाद में ज़रूरत लगे तो बेसन ले लीजिएगा। फिर लेंगे चिली फ्लेक्स, सूजी हमने ली है और हरी धनिया। सूजी भी हमारी तीन से चार टीस्पून थी। अब सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये नाश्ता एक बार बनाकर देखना, आप क्या आपके बच्चे भी रोज़ाना बनवाएंगे ये नाश्ता, और बनाने में भी झटपट बन जाता। अब इसको हमने पाँच मिनट के लिए रख दिया, पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करा। और साथ में हमने ऑयल गरम करने को रखा है। ऑयल गरम हो रहा है तब तक हमारा ये डो इस तरीके से बन गया है और इसमें पानी यूज़ नहीं करना है हमें बिल्कुल भी। और ये देखिए हाथों में लेंगे थोड़ा सा हम आलू बेसन का सूजी का डो और ऐसे हाथों से करेंगे और बस ऑयल हमारा गरम हो गया है। तो एक बार ऑयल गरम करने के बाद में मीडियम टू आंच पर इनको तलिएगा। तो एक एक करके हम इनको सारे आलू के नाश्ते को इसमें फ्राई कर लेंगे। तो मेहमान आ जाए तब भी बना कर दे सकते हैं और बच्चों को छोटी मोटी भूख में या फिर आपके लिए चाय टाइम में बना कर ज़रूर खाइएगा ये नाश्ता, बहुत टेस्टी है।
मेहमान
जब हमने बनाया था तो पाँच से छः मिनट ही लगे थे हमें पकाने में, बनाने में। अब इनको सारे को हमने डीप कर दिया है। एक साइड से ये पक जाए तब तक ये छोड़ ना दे तला, तब तक हम इनको पकने देंगे। फिर उलटते पलटते अच्छा सा कुरकुरा होने तक इसको पका लेंगे। तो है ना मज़ेदार नाश्ता दोस्तों।
और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया ये देखिए। तो भैया हमारे aalu ke pakode लच्छेदार बनकर तैयार है और निकाल लेते हैं हम इन्हें अगल। तो लीजिए कुरकुरा सा नाश्ता, टेस्टी टेस्टी सा हमारा चटपटा सा बनकर तैयार है। सारे नाश्ते को हम इसी तरीके से डीप फ्राई कर लेंगे। इन्हें स्लो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, तो इसलिए हमने डीप फ्राई करे हैं। उम्मीद है आज की ये रेसिपी वीडियो आपको हमारी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो कैसा लगा ये चटपटा सा नाश्ता दोस्तों? ये लीजिए सारा नाश्ता हमने बनाकर निकाल लिया। वैसे तो मेरे बच्चों ने बनते बनते खा खा लिया था इसको, लेकिन मैंने फिर भी आपके लिए बचा के रखा है। तो लीजिए हमारा दो कच्चे आलू का नाश्ता बनकर तैयार है। सर्दी हो या बारिश या कोई सा भी आ, वो हो त्यौहार, बना सकते हैं आप और खा सकते हैं। चाय टाइम में तो आप रोज़ाना बनाकर खा सकते हैं। तो भैया एक साइड चाय बनती है, दूसरी साइड ये नाश्ता, ज़्यादा झंझट भी नहीं, ज़्यादा परेशानी भी नहीं। तो ये चटपटा सा नाश्ता आप सबको पसंद आया होगा। आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं कुछ ऐसी चटपटी सी वीडियो के साथ, कुछ ऐसे ही रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा। देखिए कितना कुरकुरा है ये, एक हम आपको तोड़कर भी बताते हैं, बहुत ही कुरकुरा बना। और लीजिए देखिए कितना कलरफुल है और कुरकुरा है। एक तोड़ के अंदर से स्पॉन्जी है, लच्छेदार, ये देखिए, और बाहर से ये कुरकुरा है। इसको चटनी दही किसी के साथ भी।
मिलते हैं।
अगले वीडियो में। जय राम जी की।